ओके, सो स्टार्ट करते हैं। आज पेपर डिस्कस करूंगा मैं। ये Mock Test 2 मैंने लिया था और ये लॉकडाउन पीरियड में ये टेस्ट का दूसरा सीरीज़ रहा और भी आगे मैं टेस्ट लेता रहूँगा। तो पहले बता दूं कि मैंने ये टेस्ट कहाँ से लिया और इसके सिलेबस क्या थे, ताकि जो बच्चे ये यूट्यूब चैनल देखकर ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले अपने आप को इस मॉड्यूल के लिए प्रिपेयर कर लें और करने के बाद ये टेस्ट दें और ख़ुद को इवैल्यूएट करें कि हाँ कहाँ पे गलती उनसे हो रही है या हो रहा है। सो that's why मैं ये बोल दूं कि ये मॉड्यूल 2 CA Institute MAT module 2, ये वाला मॉड्यूल जो कि Accounting का मॉड्यूल 2 है, उसका सिलेबस जो था मैं वो रीड कर दे रहा हूँ। That is financial statement of companies, profit और loss, pre and post incorporation, accounting for bonus issue, right issue, redemption of preference shares and redemption of debentures. ये सिलेबस था आपका। तो बोलते हैं कि ये सारे के सारे जितने भी आपको दिख रहे हैं टॉपिक, ये कहीं ना कहीं कंपनी अकाउंट्स के ही हैं। सारे में एक ही चीज़ था, बैलेंस शीट बनाने हैं, पीएल स्टेटमेंट बनाने हैं और बैलेंस शीट कहीं कहीं पर आपको एक्सट्रैक्ट बनाने हैं। ये मॉड्यूल 2 बहुत ही सिंपल है और स्कोरिंग है। यदि किसी बच्चे को ऐसा लग रहा है कि उसे एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स लाना है, यानी 80 और 80 आ, प्लस यदि कोई बच्चा टारगेट करता है तो उस केस में उसका ये स्ट्रॉन्ग एरिया होना चाहिए, ये वाला मॉड्यूल और Accounting स्टैंडर्ड वाला मॉड्यूल। एक और मॉड्यूल है जिसमें काफ़ी थोड़ा चैप्टर कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स रखा गया, बट अपने जब क्लास में कर रहे होते हैं तो उससे भी काफ़ी आसान करके ही पढ़ते हैं। तो ऐसा उसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस वाइज कुछ नहीं है कि भाई अपने नहीं कर पाएंगे, ऐसा इसमें आपके मन में ऐसा नहीं होना चाहिए। बस मन में है यदि विश्वास तो आप होंगे कामयाब। इसके साथ ही अपने आगे की बात करते हैं तो आ, मैं पेपर डिस्कस कर रहा हूँ, ये वीडियो मैं बना ही रहा हूँ कि आप क्वेश्चन में कहाँ पर क्या कॉम्प्लिकेशंस था। काफ़ी ये आ, जो मैंने टेस्ट लिया था, ये सेकंड टेस्ट जो कि सिंपल था, सभी बच्चों ने बहुत अच्छा किया है। आ, मैं देख पाया 50 मार्क्स का मैंने टेस्ट कंडक्ट किया है तो आउट ऑफ which 49 highest गया, तो that is the excellent marks. और 48 and half second highest, third highest 48, 47 and half ऐसे गया है। तो that means कि excellent performance by the almost सभी कोई अच्छा किया है। हाँ, यदि कुछ एक कॉपीज़ है जो definitely they need to improve, और ऐसा नहीं है उन्हें नहीं आता है, बट वो फोकस नहीं थे, ऐसा लगता है एग्ज़ाम देखकर, उनके पेपर को देखकर आइडिया यही लग रहा है कि वो फोकस नहीं थे, तो उन्हें ज़रूरत है वो फोकस बढ़ाने की। आ, अपने पेपर पे आ जाते हैं, सीधा फटाफट से पेपर डिस्कस करेंगे। ये टेस्ट मैंने 50 मार्क्स का लिया था और 50 मार्क्स में मैंने आपके लिए क्या रखा था उसकी बातें कर रहा हूँ। तो 50 मार्क्स में आप देख लीजिए, पहला क्वेश्चन जो आया था वो रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स से आया था। तो रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स में ये जो क्वेश्चन था बहुत ही ईजी था।
ठीक है, और मैं रीड कर रहा हूँ इसको, आप देख लीजिए। The summarised balance sheet of convertible limited unlisted company. सबसे पहला चीज़ बता रहा है यहाँ पर अनलिस्टेड कंपनी है, तो हमेशा जब क्वेश्चन आप पढ़ें तो ध्यान दीजिए कि एक लिस्टेड है या अनलिस्टेड है, क्योंकि जो डीआरआर क्रिएट करने का प्रोविज़न है वो आपका डिपेंड करता है कि वेदर you are listed और unlisted, whether you are regulated by RBI और you are not regulated, whether you are financial institution और नॉन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि whether the share debentures were publicly placed और प्राइवेटली प्लेस्ड, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि अपना डीआरआर कितना होगा। नॉन लिस्टेड के लिए आ, जो कि पब्लिकली प्लेस्ड है उसके लिए जाकर टेन परसेंट का प्रोविज़न किया गया है, तो वो टेन परसेंट का प्रोविज़न अपने डीआरआर बनाएंगे और फिफ्टीन परसेंट इन्वेस्टमेंट का प्रोविज़न है जिसको डीआरआर फंड बोलते हैं। एनीवे, तो यहाँ पर आप देखेंगे जो सम्स है, तो पहले हमेशा ये बात को ढूंढेंगे, जब भी आ, आ, जब सम्स पढ़ें तो बहुत आ, ध्यान से पढ़ें, क्योंकि ऐसा नहीं होता है जनरली अपने एग्ज़ाम में क्या गलती करने का इच्छा होता है कि अपने ये देखते हैं कि अल्टीमेटली चलो जंप करते हैं नंबर्स पे फटाफट से फॉर्मेट बनाने में। ऐसा नहीं है, आप कोई एकेडमिक एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, ये प्रोफेशनल एग्ज़ाम है, तो आप फटाफट से जंप मत करो, आप देखो कि क्या इंपॉर्टेंट बात छुपा हुआ है लाइन में, उसे आपको ढूंढ लेना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंफॉर्मेशन में दिया हुआ है इक्विटी शेयर्स जो कि फिफ्टी लैक्स का है, general reserve, profit and loss account, debentures redemption reserve, ये सारे दिए हुए हैं। कन्वर्टेबल डिबेंचर्स जो है वो थर्टीन पॉइंट फाइव है, thirteen point five percent convertible debentures of one lakh, debentures of hundred each. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका एक करोड़ रुपए का डिबेंचर्स ड्यू है, एक करोड़ रुपए का डिबेंचर्स आपका कन्वर्टेबल है। अदर लोन्स है sixty five lakhs and current liabilities and provision. यहाँ पर फिक्स एसेट्स भी दिया हुआ था, that is at cost less depreciation, यानी डब्ल्यू डी वी है ये फिक्स एसेट्स का, and debentures redemption reserve investment fifteen lakhs. तो आप देख सकते हैं यदि एक करोड़ का रिडेम्पशन करने से पहले ये क्राइटेरिया फुलफिल हो जाना चाहिए, तो वो क्राइटेरिया फुलफिल करने के लिए दस परसेंट का आपका डीआरआर होना चाहिए और पंद्रह परसेंट का डीआरआर फंड होना चाहिए, जिसे इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो यहाँ पे दोनों क्राइटेरिया फुलफिल है। पंद्रह परसेंट का आप यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट अपने कर रहे हैं तो पंद्रह परसेंट ऑलरेडी किया हुआ है, यानी आपका सारा काम इसमें आसान करके दिया हुआ, केवल अब आपको एग्जीक्यूट करना है, यानी कि रिडेम्पशन करने का एंट्री करना है। तो यहाँ पर डीआरआर रिजर्व इन्वेस्टमेंट जो दिया हुआ है वो है पंद्रह लाख, जो कि पंद्रह परसेंट होता है, and that is equals to one crore का पंद्रह परसेंट भी पंद्रह लाख होना चाहिए, उतना ही हमारा इन्वेस्टमेंट है। सो that's okay, यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। लेकिन हमारा जो डीआरआर है वो भी हमारा मतलब कि जो हमारे आ, बना लेना चाहिए था वो 10% हमें बनाना पड़ेगा, वो भी यहाँ पर ऑलरेडी बना हुआ है, वो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं। तो 10% ऑफ 1 करोड़ is equal to 10 lakhs होता है, तो अपना डीआरआर भी 10 लैक्स बना हुआ है। That means कि आपको अलग से अब डीआरआर क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। आगे अपने मूव करेंगे, क्या बोल रहे हैं, cash and bank balances given है, other current assets was also given. बोल रहा है the debentures are due for redemption on first July 2011, यानी कि किस दिन हमारा डिबेंचर्स ड्यू होगा फॉर रिडेम्पशन ये दिया हुआ है। The terms of issue of debentures provided that they were redeemable at a premium of 5%। Okay, जब कभी भी आप डिबेंचर्स को रिडीम करेंगे 5% एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो टोटल आपका डिबेंचर्स है 1 करोड़ रुपए का और 5% एक्स्ट्रा मैंने 1 करोड़ 5 लाख देने हैं आपको। And also conferred option to the debenture holders to convert 20% of their holdings into equity shares. यानी उनके पास ऑप्शन है, अपॉर्चुनिटी है कि वो 20% अपने होल्डिंग्स को कन्वर्ट कर सकते हैं, किसमें, इक्विटी के फॉर्म में वो कन्वर्ट कर सकते हैं। At a predetermined price of 15.75 per share and the payment in cash. तो ये भी बोल दिया कि जो इक्विटी कन्वर्ट होगा तो अपने को तो उसका भी एक प्राइस चाहिए। ये तो पता है कि प्रेफरेंस शेयर्स मतलब डिबेंचर्स को रिडीम कितने पे करना है, that value is known to us, that is at 5% premium. But जिस आ, जो दूसरा सिक्योरिटीज़ है, जो दूसरा इंस्ट्रूमेंट है, उसे किस प्राइस पर एक्सेप्ट करेंगे तो वो भी बोला हुआ है, एंड that is 15.75, यानी 10 रुपये हमारा फेस वैल्यू है, नॉमिनल वैल्यू है यदि शेयर्स का, तो 5.75 is the premium का अमाउंट। तो वो प्रीमियम आपको इशू प्राइस है, उससे आपको डिवाइड करने से नंबर ऑफ इक्विटी मिल जाएगा। आपको यहाँ पे अब करना क्या है, at a predetermined price this except for 100 debentures holders. तो ये 100 हमारे लिए कोई काम का नहीं है, इस पे कंफ्यूज नहीं होना है। ये 100 होल्डर्स है बट उनके पास टोटल डिबेंचर्स कितना है वो हमारे काम का है। उनके पास टोटली 25,000 डिबेंचर्स है and the rest of them exercise the option for maximum conversion. मतलब बोल रहा है इस 25,000 को छोड़कर बाकी लोग मैक्सिमम कन्वर्जन यानी कि 20% तक कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके लिए ऑप्ट किया। तो टोटल अपने पास जो डिबेंचर्स इंस्ट्रूमेंट है वो 1 लाख है और 1 लाख में 25,000 आप यदि देखो तो 1 लाख में यहाँ पर आपका 1 लाख है और 1 लाख का हम कन्वर्जन करें तो यहाँ पर क्या होगा, 25,000 जो है अपना 25,000, 25,000 Didn't opted for conversion, but बाकी 75,000 जो है वो लोग तो मैक्सिमम अपना कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, तो मैक्सिमम वो कन्वर्जन कितना कर सकते हैं, तो maximum they can do 20%। तो यदि 20% ऑफ 75,000 करते हैं तो 20% ऑफ 75,000 is equals to कितना, तो बोलते हैं इसका 15,000 वो कन्वर्ट कर पाएंगे इक्विटी फॉर्म में। इसका मतलब 75 से 15 यदि निकल जाता है तो बाकी 60,000 तो अपने को क्या करना पड़ेगा, कैश ही देना पड़ेगा। तो ये 60,000, ठीक है, ये 60,000 प्लस ये 25,000 दोनों मिलकर बन जाता है कितना, इट्स अ 85,000। तो 85,000 will be paid in cash. तो कितना देंगे अपने को अच्छी तरीके से पता है, 85,000 units multiplied by 105, 5 rupees including premium, जो भी अमाउंट आएगा that is to be paid in cash. और ये जो आपका 25,000 है that will be converted, sorry ये 15,000 that will be converted in the form of what, in the form of equity. तो ये 15,000 का वैल्यू कितना हो गया, तो बोलते हैं ये 15,000 का वैल्यू हो गया 105 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे इसका वैल्यू आएगा। एंड इस वैल्यू को आप क्या करोगे, इस वैल्यू को आप कन्वर्ट कर दोगे कि नंबर ऑफ इक्विटी कितने देने पड़ेंगे। So in order to get the number of equity what you need to do, आपको करने की क्या ज़रूरत है, तो बोल रहे हैं वहाँ पर आप इसे इस वैल्यू को डिवाइडेड बाय करेंगे किससे, तो बोलते हैं this value is divided by hundred, uh, fifteen point seven five, fifteen point seven five. तो इससे आपको 1 लाख इक्विटी शेयर्स निकल आएगा। इससे क्या निकल कर आएगा, 1 लाख इक्विटी शेयर्स अपने इशू कर रहे हैं। तो, आ, ये था बहुत बेसिक, बहुत बच्चों ने सही किया, मैक्सिमम लोगों ने बहुत ज़बरदस्त आंसर लिखा है, I am satisfied. और जो लोग ये गलती, मतलब ये लैंग्वेज का खेल है, मुझे, आ, सिर्फ प्रेजेंट कैसे करना हो तो मैं आपको सॉल्यूशन दिखा दूंगा, बट पढ़ते वक्त मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ कि हाँ ये पूरा सॉल्यूशन कैसे होगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं इसी सम्स के अंदर में the investments were realise at par on sale. इसका मतलब है कि हम लोग फेस वैल्यू पर बुक, सॉरी फेस वैल्यू बोल रहा हूँ, बुक वैल्यू पर इन्वेस्टमेंट्स को अपने सेल कर देते हैं। तो आप अपने बुक्स में देख सकते हैं कि आपके पास इन्वेस्टमेंट है कितने का, तो आप अपने एसेट साइड में देख लीजिए, the investments were realise at par on sale. तो आपके बुक्स में इन्वेस्टमेंट है कितने का, तो लिखा हुआ 15 लाख रुपए का। कहाँ दिख रहा है सर, ये रहा 15 लाख हमें दिखाई दे रहा है। डिबेंचर्स रिडेम्पशन रिजर्व इन्वेस्टमेंट 15 लाख। तो एट पार बेचने का मतलब है कि at the time of sale there is no profit और loss on disposal of this investment, अपने कोई प्रॉफिट लॉस नहीं हुआ है। आगे बोल रहे हैं the investments realise at par on sale हो गया, all the transactions are put through without any lag on 1 July 2011, यानी कोई भी डिले किए बिना सारे ट्रांजैक्शंस हो गए। तो और तो कुछ है ही नहीं। आपसे पूछा Redraft the balance sheet of the company as on first July 2011, यानी ये सारे ट्रांजैक्शन हो जाने के बाद आपको फिर से एक बैलेंस शीट बना देना है। तो बैलेंस शीट में चेंजेस क्या हुआ, थोड़ा कैश का पोजीशन चेंज होगा, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस है कि आप डिबेंचर होल्डर्स को पेमेंट किए हैं, उसके लिए कैश आपका आउटफ्लो हुआ, बट आपके पास कैश इनफ्लो भी हुआ है, तो कैश आउटफ्लो कितना हुआ वो आप कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर लीजिए, आपको तुरंत समझ में आएगा कि 85,000 डिबेंचर्स कन्वर्ट हुआ था एट द रेट ऑफ 105, तो ये फिगर हमारा आउटफ्लो हो गया। और अपने इनफ्लो कितना हुआ, तो बोल रहे हमारा इनफ्लो हुआ जो अपने वन लाख सॉरी फिफ्टीन लैक्स का इन्वेस्टमेंट बेच दिए थे एट पार, उसके लिए अपना इनफ्लो हुआ। तो इनफ्लो और आउटफ्लो क्या हुआ, और जो आपके पास पहले से कैश पड़ा हुआ है तो कैश एंड बैंक बैलेंस आपके पास पहले से 75 लैक्स का आपके पास पहले से अवेलेबल है। सो ये 75 लैक्स प्लस इनफ्लो प्लस इनफ्लो माइनस आपका आउटफ्लो, तो आउटफ्लो हो गया आपका डिबेंचर होल्डर्स को कैश पेमेंट करना, इनफ्लो हो गया सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट। आपको एक फिगर मिल जाएगा, वो फिगर आपको कैश एंड कैश इक्विवेलेंट बोलकर बैलेंस शीट में शो करना है। इसके अलावा इस सम्स में और कुछ था नहीं, तो आप इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं कि इसे कैपिटल आपने जैसे एक लाख शेयर इशू किया था दस रुपए करके, तो दस लाख, तो पहले पचास लाख कैपिटल था, अभी दस लाख और बढ़ गया तो सिक्सटी लैक्स। सर क्या बोल रहे हो, कहाँ से बोल दिए, एक बार मैं दिखा भी देता हूँ। देखो बेटा, पहले ये था आपका कैपिटल कितना, तो पचास लाख का कैपिटल दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर हम लोग कैलकुलेशन किए थे तो इस, इस फिगर से आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर जब हम लोगों ने कैलकुलेशन किया था, this into this divided by this is equal to आपको एक नंबर ऑफ इक्विटी मिला होगा, and that number of equity is one lakh. तो वन लाख इक्विटी मिला, एक इक्विटी का फेस वैल्यू नॉमिनल वैल्यू टेन है, तो 5.75 उसके अंदर में सिक्योरिटीज प्रीमियम है, वो 5.75 सिक्योरिटीज प्रीमियम में जाएगा। तो नेचुरली कि जितना पहले से सिक्योरिटीज प्रीमियम था उसके अंदर में और बढ़ जाएगा। तो पहले से अपने देखेंगे जैसे जनरल रिजर्व है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, एंड सिक्योरिटीज प्रीमियम आपका क्या होगा, बनेगा। डीआरआर फिर जब रिडेम्पशन हो जाता है तो डीआरआर की जरूरत होती है या नहीं होती है? प्लीज बोलना, सोचना एक बार, होती है या नहीं होती है? बोलो, होती है या नहीं होती है? तो बोलते हैं कि डीआरआर जब पर्पस फुलफिल हो गया तो कोई भी फंड कैंसिल करो ना, उस फंड की जरूरत अब नहीं होती है। So you need to cancel that fund. तो फंड को कैंसिल करने के लिए आप डीआरआर जो यहाँ पे बना हुआ उसको उठाकर कहाँ पे डालोगे, तो बोलते हैं उसे जनरल रिजर्व में ऐड कर देंगे। तो आपको जनरल रिजर्व में ऐड कर देना पड़ेगा इस डीआरआर को उठाकर। अल्टीमेटली नेक्स्ट अपने सम्स में आ रहे हैं सॉल्यूशन जो पार्ट अपने डिस्कस कर रहे थे। तो देखो रिजर्व एंड सरप्लस का शेड्यूल देखोगे, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में अब डिबेंचर्स वहाँ से गायब हो गया, जो अदर बोरोइंग्स बचा हुआ है वही आएगा। और आप सीधा नोट्स टू अकाउंट्स में देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं नोट्स टू अकाउंट्स बहुत हल्का फुल्का बनाया। आप भी एग्जाम में जब 10 मार्क्स का आए तो बहुत ज़्यादा लिख लिख कर मत बनाओ, बट हाँ फेयरली ज़रूर प्रेजेंट करो। गंदा सा प्रेजेंट करना आपका एक गलत इंप्रेशन डालता है तो वहाँ पे मार्क्स नहीं मिलता है। देख सकते हैं आप यहाँ पर शेयर कैपिटल है that is 6 lakh equity shares, ठीक है, 5 लाख पहले से ही था और 1 लाख का आपने और क्या किया, इशू किया कन्वर्जन के थ्रू, तो इस कारण से आपके पास टोटल 6 लाख हो गए और 6 लाख मल्टीप्लाइड बाई 10 60 लाख का आपके पास क्या बन गया, तो बोलते हैं शेयर कैपिटल। इसके अलावा जनरल रिजर्व जो आपके पास था वो है, प्लस आपके पास अल्टीमेटली आप देख सकते हैं general reserve, profit and loss account आपका पहले से जो है उसमें 10 लाख और डीआरआर उसमें और ऐड हो गया, तो टोटल आप देख सकते हैं कि 1 करोड़ 10 लाख का हमारे पास ये सरप्लस हो गया। इसे रिजर्व एंड सरप्लस बोलना सही नहीं होगा, ये आप सिर्फ सरप्लस लिखेंगे, ये आपका आउटडेटेड कंसेप्ट है, चेंजेस आया था उसमें केवल अपने सरप्लस लिखते हैं। तो you will write, uh, 1 crore 10 lakhs. अब इसी में आपका प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन को एडजस्ट करे होंगे, तो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन अल्टीमेटली आपका जब आप रिडीम किए हो तो उस समय प्रीमियम दे रहे हैं ना, तो आपने जितना प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन और डिवेंचर्स दिया है वो आप यहाँ पे माइनस कर दे रहे हो, तो वो आपका आ रहा है 1 करोड़ के ऊपर आपने 5% दिया है premium, so that is 5 lakhs, वो 5 लैक्स यहाँ पे माइनस किए, आउटर कॉलम में 1 करोड़ 5 लैक्स बैलेंस बचा। और सिक्योरिटीज प्रीमियम जो इस बार फ्रेश शेयर जो कन्वर्ट हुआ था डिवेंचर्स से इक्विटी में, उसके ऊपर ये 1 लाख शेयर्स था और 5.75 is the premium amount, because total conversion price था 15.75। आपको ध्यान होगा 15.75 में आपका 10 रुपया यदि नॉमिनल वैल्यू है तो 5.75 अल्टीमेटली है क्या, तो बोलते हैं ये 5.75 ये मेरा अल्टीमेटली क्या है, तो बोलते हैं 5.75 अल्टीमेटली मेरा, हाँ, प्रीमियम का अमाउंट है। तो बोलते हैं ये प्रीमियम हम जितना नंबर ऑफ शेयर्स इशू किए हैं, 1 लाख शेयर्स इशू किए इंटू वन, आ, फाइव पॉइंट सेवन फाइव, पाँच पिचहत्तर हमारा प्रीमियम, आ, में क्रेडिट हो गया। और एक चीज़ यहाँ पे कर सकते थे, जैसे यहाँ पे जब हम लोग शेयर इशू किए तो, आ, for consideration other than cash है, तो वहाँ पे लिख सकते हैं कि आपका 1 लाख शेयर जो है that were converted for consideration other than cash. कुछ बच्चों ने लिखा भी है और बहुत अच्छा किया, और जो नहीं लिखे हैं प्लीज़ उसका ध्यान रखेंगे कि आगे से उन्हें ये लिख देना है ताकि उन्हें फुल मार्क्स मिले, कहीं पे भी एक, अ, टीचर टारगेट ना कर पाए मार्क्स डिडक्ट करने का। जैसा मैंने बताया आपको, आ, ये सारे वर्किंग्स किए गए हैं, सबके लिए मार्क्स अलॉटेड है। और ये कैश एंड बैंक बैलेंस है, मैंने ये भी बताया कि शुरू में आपके पास इतना है, ये इनफ्लो हुआ और ये आउटफ्लो हुआ, लास्ट में क्लोजिंग बैलेंस ऑफ कैश इतना है। ये था क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। ये बिल्कुल मैंने आपका आरटीपी और पास पेपर से लेकर ही और आपके स्टडी मैट से ही दिया था, आईसीआई का मैंने इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया है और एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन मैंने रखा है। अब हम लोग यदि नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं जो कि बहुत ही सिंपल है, क्वेश्चन नंबर टू देखना, क्वेश्चन नंबर टू क्या है। The balance sheet of X Y Z as at thirty first December two thousand eleven, two thousand eleven में ये बैलेंस गिवन है एंड उसके अंदर में क्या-क्या दिया हुआ है। सो यहाँ पर आपका बैलेंस दिया हुआ है कि अपना प्रेफरेंस शेयर है थर्टी फाइव लैक्स का, बट ध्यान देने वाला बात है कि ये fully paid up preference shares नहीं है और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि partly paid up preference shares can not be redeemed. तो partly paid up preference shares को रिडीम नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर कॉल करके यदि रिडेम्पशन करना है तो, तो सबसे पहले आपको कॉल करके इसे फुल्ली पेड अप बनाना पड़ेगा, then only you can start the redemption process. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हंड्रेड रुपीज़ का शेयर है, सेवेंटी ही पेड अप है, तो इसका मतलब हो गया कि हंड्रेड का शेयर और आपने सेवेंटी पेड अप किए तो इसका मतलब है थर्टी रुपीज़ का पर शेयर कॉल होना बाकी है। So total number of shares आप देख सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड इंटू थर्टी आप करेंगे तो आपको पंद्रह लाख रुपए का कॉल करना पड़ेगा। नेक्स्ट है, आप देख सकते हैं इक्विटी शेयर्स है, फुल्ली पेड अप है और वो आपका वन करोड़ का दिख रहा है मुझे। Securities premium is given, C R R is given and general reserve is also given. Under the terms of the issue, the preference shares are redeemable on 31st March 2012 at 5% premium. तो 5% प्रीमियम पे आपको प्रेफरेंस शेयर्स को रिडीम करना है। उसकी डेट आ गई तो रिडम्पशन आ गया, बट अभी तक वो फुल्ली पेड अप नहीं हुआ और कानून ऐसा कहता है कि जब तक वो फुल्ली पेड अप हो ना जाए आप रिडीम नहीं कर सकते हैं। In order to finance the redemption, company की हाल-, हालत खराब है, पैसे नहीं है, तो फ-, पैसे लाए कहाँ से, तो उसके लिए फिनांस करने के लिए वो क-, क्या कर रही है कंपनी वो भी देख लीजिए। मेक्स राइट इश्यू, जैसे अभी रिलायंस का आया है जिसका थर्टीन, थर्टीन, आ, में लास्ट डेट था, रिकॉर्ड डेट, वो निकल गया इसी कोरोना पीरियड में, आ, आपका राइट इशू आया रिलायंस का और तेरह मई को उसका एक्स राइट हो गया। अभी भी उसका जो राइट रिनाउंसमेंट है, अभी ये थोड़ा सा आप देखे होंगे, आप लोग का इन्वेस्टमेंट चैप्टर पढ़ा हुआ तो थोड़ा नॉलेज और दुरुस्त करिए, तो आप <coughs> देखेंगे कि राइट शेयर्स को रिनाउंस करने का ऑप्शन फर्स्ट टाइम रिलायंस ऐसा लेकर आया है जो ट्रेड कर रहा है।
एक्सचेंज के ऊपर, यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर आप अपना राइट्स बेच सकते हैं, जो कि पहले ऐसा नहीं होता था, अपने फिजिकली एक फॉर्म होता था उसके ऊपर अपने राइट्स बेच सकते हैं। राइट रिनाउंसमेंट जो बच्चे नहीं जानते उसको मैं बता दूं, और जो जानते भी हैं भूल चुके हैं तो वो रिवीजन कर लेंगे कि राइट रिनाउंसमेंट का मतलब होता है कि अपने राइट्स को बेच देना और किसी और के फेवर में ट्रांसफ़र कर देना। तो डेफिनेटली जिसके फेवर में आप ट्रांसफ़र करोगे वो तो बेनिफिटेड होगा, तो आप उसे मुफ्त में क्यों बेनिफिट दोगे? डेफिनेटली उसके बदले में आप उसे कुछ अपना भी प्रॉफिट लेना चाहोगे। तो राइट रिनाउंसमेंट का मतलब यहाँ पर यही है कि आप क्या कर रहे हो, अपना शेयर, अपना अधिकार किसी और के फेवर में ट्रांसफ़र कर रहे हो, यहाँ पर उसके बदले में पैसे लोगे। यहाँ पर कंपनी क्या की है, राइट इशू लेकर आई है। कितने इक्विटी शेयर्स का, पचास हज़ार इक्विटी शेयर्स का, hundred each at a pre at a premium of ten per share, twenty being payable on application. तो एप्लीकेशन के साथ बीस, thirty five including premium on allotment and balance on first January 2013। The allotment were received by thirty first March 2012। ठीक है, अलॉटमेंट मनी 2012 तक है और आपका 2013 में जाकर आपको कॉल का मनी लेना है। अब बच्चा बहुत कंफ्यूज हो गया, इसमें गलती किया, वो कॉल मनी तक भी रिसीव कर लिया, जबकि नहीं करना है, आपको थर्टी फर्स्ट मार्च 2012 तक ही बनाना है, बैलेंस शीट बोला है। तो that's why ये गलती नहीं करना है आपको एग्जाम में बनाते समय। Anyway, the preference shares were redeemed after fulfilling the necessary condition of section 55 of the Companies Act 2013। तो जो सेक्शन 55 में प्रोविजन लिखा हुआ है वो पूरा फुलफिल किया गया। इसका मतलब प्रेफरेंस शेयर्स को कॉल करके सबसे पहले कॉल का रुपया मंगाएंगे। तो याद करिए, सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर कॉल करिए, कॉल का रुपया रिसीव करिए, स्टेप टू। तो कॉल करने का एंट्री, रिसीव करने का एंट्री, कॉल करने का एंट्री होगा, शेयर होल्डर्स को डेटर बनाते हैं, preference share call account debited to preference share capital, then bank account debited to आपका प्रेफरेंस, सॉरी पहला हो गया preference share call account debited to preference share capital, फिर कॉल मनी रिसीव करने का एंट्री हो जाएगा bank account debited to preference share call, ये सेकेंड एंट्री हुआ। थर्ड एंट्री आपका होगा, अब आप या, वो फुल्ली पेड अप हो चुका है, तो अब ये मार्केट में आप राइट इशू कर दीजिए। राइट इशू जब करेंगे तो आप सबसे पहले पहला इंस्टॉलमेंट यानी कि एप्लीकेशन मनी रिसीव करेंगे, तो bank account debited to equity share application, ठीक है, और उसके बाद equity share application to equity share capital. कुछ लोग ये दोनों एंट्री को कंबाइंड कर देते हैं, bank account debited to equity share capital कर देते हैं, ये सही नहीं है, मतलब ये शॉर्टकट ज़्यादा हो गया, तो आप इतना शॉर्टकट मत करो, जो प्रोसेस है, पहले एप्लीकेशन आता है फिर अलॉटमेंट होता है, लेकिन गलत नहीं है, मैंने कोई मार्क्स डिडक्ट नहीं किए हैं, बट इंस्टीट्यूट जो करता है, मैं वो आपको बता दूं कि इंस्टीट्यूट के हिसाब से हमें मार्क्स तो इंस्टीट्यूट से लेने हैं, इसलिए इंस्टीट्यूट के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको ये गाइड कर रहा हूँ कि आपको क्या करना चाहिए कि यहाँ पर सबसे पहले आपको कॉल मनी रिसीव करना, एप्लीकेशन मनी रिसीव करना चाहिए, then you have to do the allotment. Similarly allotment money due करिए, फिर अलॉटमेंट मनी रिसीव कीजिए। कॉल मनी नहीं करना था इस सम्स में, क्योंकि वो जनवरी 2013 में है, नॉट इन 2012, 31 मार्च 2012 तक नहीं है। सो दैट्स वाई आपको सिर्फ और सिर्फ अपने बात जो कर रहे हैं वो कितना मांगना था, तो बोलते हैं एप्लीकेशन के साथ अगला मांगा है 20 और अलॉटमेंट के साथ मांगा है 35 एंड उसके अंदर में प्रीमियम इंक्लूडेड है, तो टोटल 55 का डिमांड हुआ, 10 रुपया प्रीमियम का अलग कर दिए तो 45 एज ए कैपिटल डिमांड हुआ। अब टोटल नंबर ऑफ इक्विटी तो आपको पता ही है 50,000, तो आपका 50,000 इंटू फोर्टी फाइव बाई दो, आ, कितना हो गया बाईस लाख पचास हज़ार रुपये, तो अल्टीमेटली बाईस लाख पचास हज़ार रुपये, तो अल्टीमेटली यहाँ पर आपका क्या हो गया, कॉल मनी के बाद रिडेम्पशन का प्रोसेस शुरू कर दीजिए। अब फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, पहले आ, आप क्या करेंगे, प्रेफरेंस शेयर कॉल करेंगे, रिसीव करेंगे, एप्लीकेशन मनी रिसीव करेंगे, अलॉटमेंट करेंगे, अलॉटमेंट मनी ड्यू करेंगे, अलॉटमेंट मनी रिसीव करेंगे, फिर प्रेफरेंस शेयर को आप, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को या प्रेफरेंस शेयर्स को आप ड्यू करेंगे रिडेम्पशन के लिए, और फिर आप क्या करेंगे, उसे पे कर देंगे। पे करने के बाद जो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन दिए हो उस प्रीमियम को एडजस्ट करेंगे। प्रीमियम को एडजस्ट करने के लिए आप यही मान के रखना कि company is required to comply with the provisions of section 133, means accounting standard specified in, uh, section 133. That's why वो सिक्योरिटीज प्रीमियम का यूज़ नहीं कर सकते हैं प्रीमियम को एडजस्ट करने के लिए, इसलिए क्या करना पड़ेगा, वो सिक्योरिटीज प्रीमियम को, सॉरी प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन को अदर फ्री रिजर्व से वो एडजस्ट करेंगे, और वो फ्री रिजर्व से एडजस्ट करने के बाद अल्टीमेटली उसके बाद नेक्स्ट अपने एडजस्ट करने के बाद सीआरआर बनाएंगे। तो सीआरआर कितना बनेगा, हमेशा एक छोटा सा वर्किंग करते हैं जब सीआरआर बनाने की बात आती है कि क्या वर्किंग करते हो आप, तो जैसे आपको वर्किंग ये करना चाहिए, face value of preference share capital redeemed, उससे माइनस कर देते हैं आप, that is proceeds of fresh issue, proceeds of fresh issue, and proceeds does not include what, premium का अमाउंट, तो प्रोसीड्स आपने माइनस कर दिया और जो ये रिजल्ट आता है that is CRR. तो इस क्वेश्चन में आप देखें तो face value of preference share जो आपने रिडीम किया हुआ है वो है आपका कितना, तो ये 35 लाख और कॉल कर लिया था तो ये 50 लाख का फिगर हो गया, तो ये 50 लाख और आपने जो शेयर इशू किया है उसका, उसके अगेंस्ट में आपको तो पचास हज़ार शेयर्स एंड 45 रुपीज़ करके आपको उसमें कैपिटल के तौर पे कलेक्शन हुआ, तो 50,000 into forty five is equal to twenty two lakh fifty thousand. तो आप twenty two lakh fifty thousand उसमें से क्या करेंगे, लेस कर देंगे, तो आपका twenty seven lakh fifty thousand का you need to create the CRR, तो साढ़े सत्ताईस लाख का आपको सीआरआर बनाना पड़ेगा। तो इस बात का ये एक फॉर्मेट है, जब कभी भी आपको प्रेफरेंस शेयर्स की बात आ जाए तो आप इसे इस तरीके से करेंगे। समझ में आ रहा बात, एकदम आसान है और इस सम्स में कुछ भी नहीं था, फिर भी मैं आपको एक बार आंसर की इसका दिखाता हूँ क्या है ये। तो you can see here general entries, पहला कॉल कर लिया, दूसरा कॉल रिसीव कर लिया, थर्ड एप्लीकेशन मनी रिसीव कर लिया, फोर्थ अलॉटमेंट हो गया, फिफ्थ अलॉटमेंट मनी ड्यू हो गया, सिक्स्थ अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड हो गया, seventh preference share capital due for redemption, eighth one आपका premium on redemption adjusted, ninth one CRR created, and ये पहले भी हो सकता था, कोई दिक्कत नहीं है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को पेमेंट करने का, ओनली दिस मच। इसके बाद आपको रिवाइज्ड बैलेंस शीट बना देना था या एक्सट्रैक्ट दिखाना था इस सम्स में। तो I think ये भी हो गया हमारा, ये दूसरा नंबर क्वेश्चन था। अपने थर्ड नंबर सम्स में आएंगे जो कि बहुत ही आसान सम्स था। Question number 3, following is the extract of balance sheet of Manoj limited as at thirty first March 2011। So आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बैलेंस शीट बना हुआ है, आ, thirty first March 2011 for the Manoj limited, authorise दिया हुआ है। इक्विटी शेयर यहाँ पर आपका प्रेफरेंस शेयर्स ऑथराइज में 3 लाख है एंड इक्विटी शेयर्स 30 लाख है, total 33 lakhs. Issued and subscribed capital के अंदर में you can see that 24,012% preference shares of 10 each fully paid, 24 lakh रुपए, अ, दो लाख चालीस हजार रुपए का प्रेफरेंस शेयर्स इशू किया गया है एंड इक्विटी शेयर्स दो लाख सत्तर हजार equity shares of 10 each 8 paid up 21,60,000। तो ऑब्वियस है कि, आ, इसका जो इशूड कैपिटल है that is less than the authorised. Reserve and surplus में ये फ्री रिजर्व हमें दिखाई दे रहा है, that is general reserve is the free capital redemption reserve. आप जानते हैं यदि बोनस इशू की बात हो ना तो सबसे पहले किसी की बारी आती है तो वो इसकी आती है।
इसका सिंगल यूज ही होता है। तो CRR can be use only for non cash benefit to be paid to the share holders, and वो नॉन कैश बेनिफिट एक ही होता है, and that is the bonus issue. तो यदि आपको लग रहा है कि CRR is there and bonus issue का सम है तो सीआरआर पहले यूज़ कर लो, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। उसी का प्रायोरिटी होना चाहिए कि सबसे पहले अपने सीआरआर को यूज़ करेंगे for the purpose of what, for the purpose of, uh, uh, bonus issue. Next है, अपने बात कर रहे हैं securities premium collected in cash, बोल ही दिया कि ये कैश में कलेक्शन हुआ है, मतलब जेन्युइन प्रॉफिट से बना हुआ है, and profit and loss account आपका बैलेंस गिवन है। On 1 April 2011, the company has made final call at the rate of 2 each on two lakh seventy thousand equity shares each. तो आप तो जानते हैं पार्टली पेड अप शेयर्स को अपने बोनस नहीं दे सकते, इसलिए सबसे पहले उसे क्या करेंगे, अपने उसे कॉल करके फुली पेड अप बना लिया और फिर अपने बोनस इशू दे रहे हैं। तो यहाँ पर अपने जो बोनस इशू दे रहे हैं तो पार्टली पेड अप को पहले कॉल करके फुली पेड अप कर रहे हैं, बहुत इजी है, कॉल कर दीजिए। सत-, दो लाख सत्तर हज़ार पे दो रुपये करके टोटल हो गया आपका पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये का कॉल। रिसीव भी कर लीजिए। दूसरा entry bank account debited to share equity share call account. आ, उसके बाद यहाँ पे आपको डेट बता दिया कि कब रिसीव हुआ और कब कॉल आपने किया, तो ये दोनों सीक्वेंस भी मेंटेन करना है, सीक्वेंस गलती नहीं करना है। जब डेट दिया हुआ है और ऐसे भी सीक्वेंस वाइज यही आता है। Thereafter the company decided to capitalise its reserve by way of bonus at the rate of 1 shares for every 4 shares held. So one is to four का रेशियो हो गया। तो आप देख सकते हैं कि 2,70,000 इक्विटी है, 2,70,000 का वन बाई फोर्थ कर देंगे तो जो आपका नंबर ऑफ इक्विटी आएगा उतना आप बोनस शेयर्स दोगे। सो 2,70,000 का one by fourth is the bonus and multiplied by rupees 10 कर दोगे तो you will get the bonus के amo-, bonus amount in terms of rupees, value के टर्म्स में। बहुत इजी है, बोल रहा जनरल इंटरेस्ट पास कर दीजिए एंड बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट दिखा दीजिए। बहुत इजी था, एग्जाम में कूद कूद कर ये करना चाहिए सब सम्स, यदि 10 मार्क्स में ऐसा सम्स आता है तो, और आया है ये एग्जाम का और आपके स्टडी मैट का ही सम है, तो ये मैं अपने मन से कोई भी सम्स नहीं लेकर आया हूँ, ये सारे आपके इंस्टीट्यूट के मैट से ही है और वो लोग का जो स्टाइल है वही हम लोग फॉलो करेंगे। जरा सा कहीं गलती उन्होंने कर भी रखा है तो वो गलती को भी कोशिश करेंगे कि यदि पूरा गलत नहीं है तो अडॉप्ट कर ले, पूरा ही गलत है तो वहाँ उनको करेक्ट करेंगे, गलत चीज़ों को पूरा एक्सेप्ट नहीं कर सकते। अल्टरनेटिव पॉसिबल है तो अपने अल्टरनेटिव वे एक्सेप्ट कर सकते हैं, बट गलती को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, पूरा गलत को, एम्बिग्यूटी को एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले कॉल किया गया, कॉल रिसीव हो गया, आप देख रहे हो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, ये कॉल किया गया, हो गया 540, कॉल रिसीव हो गया। उसके बाद बोनस डिक्लेयर किया गया छः लाख पिचहत्तर हज़ार रुपये का, वैल्यू वाइज आया। और उसे एडजस्ट कहाँ से किया, देखिए सिक्योरिटीज प्रीमियम लिया। मैं होता तो सबसे पहले सीक्वेंस वाइज मैं इसको नंबर वन यूज़ करता, सीआरआर, क्योंकि इसका इकलौता एक ही यूज़ है। सिंस यहाँ पे दोनों यूज़ हो जा रहा है इसीलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बट प्रायोरिटी वाइज आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपको सबसे पहले आ, कोशिश यही करना है कि capital redemption reserve first priority में रहेगा। नंबर टू, आप यहाँ पे सिक्योरिटीज प्रीमियम यूज़ कीजिए, यानी जिसका लिमिटेड यूज़ है उसे पहले ख़त्म करो। तो C R R have limited use, single use है, एंड आपका सिक्योरिटीज प्रीमियम का भी मैक्सिमम पांच तरह का यूज़ है, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो, तो इसलिए सिक्योरिटीज प्रीमियम भी ले लिए। उसके बाद नंबर थ्री पर आता है आपका general reserve and number four profit and loss account. तो मैक्सिमम बच्चे यहाँ पे भी सही थे, कुछ कुछ लोगों ने गलती किया, तो प्लीज़ आप रिमाइंड कर लो, ये रिवीजन हो गया आपका कि सबसे पहले सीआरआर, उसके बाद आपको सिक्योरिटीज़ प्रीमियम, वो भी कैश में रियलाइज़ होना चाहिए, एंड बाद में उसके बाद आप फ्री रिजर्व को यूज़ करो। कुछ लोगों ने पहले ही फ्री रिजर्व को यूज़ किया, सीआरआर को ही पेंडिंग रख दिया, एकदम भी वो जो एग्जामिनर है वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, बोलेगा यार ये तो बेसिक बात का ही गलती हो जा रहा है। इन्होंने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि ये ऊपर नीचे लिख दिए, ये इन्होंने क्या किया पहले लिख दिया तो इससे बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। सेकेंड में सीआरआर लिख दिया, बट आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, पहले आप सीआरआर लिखिए, मेरे हिसाब से यही सही है, उसके बाद सिक्योरिटीज प्रीमियम लिखना चाहिए, उसके बाद आप general reserve and then profit and loss account. और bonus, ultimately bonus to share holders account debited to equity share capital six lakh seventy five thousand bonus अपने कन्वर्ट कर दिए इक्विटी में। तो ये यहाँ पर चार एंट्री था और बैलेंस शीट में उसका इफेक्ट देना है। जो मुझे नोटिस कराने वाली बात है वो ये ऑथराइज कैपिटल। इंस्टीट्यूट ने क्या किया, प्रेफरेंस तो उतना ही रहेगा, प्रेफरेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सही है, लेकिन यहाँ पर एम्बिग्यूटी है। मैंने किसी बच्चे का काटा नहीं है, मैंने क्रॉस नहीं किया, मैं फुल मार्क्स दे दूंगा। किसी बच्चे ने पहले और अभी इसमें इन्होंने क्या किया इंस्टीट्यूट, वो मैं बता दूं पहले। तो यहाँ पर इंस्टीट्यूट का छः लाख सॉरी थर्टी लैक्स का पहले से ही ऑथराइज इक्विटी था और इन्होंने बोनस इशू इन्हें और करना है छः लाख पिचहत्तर हज़ार का, तो उन्होंने सीधा उठाया तीस लाख जो पहले से है वो प्लस छः लाख पिचहत्तर हज़ार का ऑथराइज हमें और बढ़ाना पड़ेगा और टोटल मेरा छत्तीस लाख पिचहत्तर हज़ार का होगा। ये जो तरीका है ना, इससे मैं एग्री नहीं करता हूँ, बट करेंगे एग्जाम में यही वाला। मेरा क्या ओपिनियन था और बहुत बच्चों ने वो किया भी है, जो अब हम लोग डिस्कस करेंगे वो वाला। जैसे बहुत सारे बच्चों ने क्या किया, मैं सबसे पहले वो बता दूं, तो उन्होंने क्या किया, जो पहले से तीस लाख इक्विटी है ठीक है, उसमें से मैक्सिमम अपने को हम लोग इशू कर रखे हैं 2,70,000 इक्विटी और 8 रुपये पेड अप है, तो 10 रुपये के हिसाब से यदि मान लेते हैं कॉल इस पे हो गया तो यानी कि इस पे हो गया 27 लाख, यहाँ पर एडजस्ट हो गया 27 लैक्स। समझ में आ रहा है? ये 27 लाख हो गया। अब 27 लाख रुपए हमारे पास ऑलरेडी इशू हो चुके हैं, तो मुझे टोटल छः पिचहत्तर इशू करना है, और तो मुझे 27 प्लस छः पिचहत्तर ऐड करेंगे तो that becomes 27 plus six lakh seventy five thousand is equal to thirty three lakh seventy five thousand. तो किसी बच्चे ने यदि थर्टी थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड किया है तो thirty three lakh seventy five thousand यदि किया है तो वो करेक्ट है। लेकिन यदि आप एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो आप यही करोगे जो इंस्टीट्यूट ने कर रखा है। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अपने ये वाला फिगर नहीं लिखेंगे। मार्क्स मैं डिडक्ट नहीं किया, मैंने इसके लिए कोई मार्क्स कट नहीं किया। एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप स्टेट वे ये thirty six lakh seventy five thousand दिखाओगे, इंस्टीट्यूट इसी आंसर को वैलिड मानेगा। आगे अपने बात करें तो इसमें और कोई ख़ास बात नहीं था, जो गलती बच्चा लोग किया वो यहाँ पे किया। अच्छा, मैक्सिमम बच्चे ने इसको चेंज ही नहीं किया। आ, जो टेस्ट कॉपी मैं देखा बहुत सारे बच्चों का देख रहा था, उसे ये थर्टी लैक्स स्ट्रेट वे रख दिया, जो कि होना नहीं चाहिए था। ये थर्टी लैक्स नहीं होगा, ये फिगर आपका या तो thirty three lakh seventy five thousand या तो thirty six lakh seventy five thousand करना चाहिए। ये दो फिगर सही है, दोनों पे फुल मार्क्स मिलेगा। लेकिन यदि किसी ने थर्टी लैक्स ही छोड़ दिया तो उसका इशूड थर्टी थ्री लाख सेवेंटी फाइव आ रहा है। तो इज इट पॉसिबल कि आपका ऑथराइजेशन नहीं है बट आप इशूड कैपिटल को बढ़ा दिए और इशूड कैपिटल को लेकर चले गए thirty three lakh seventy five thousand पर, तो ये सही अप्रोच नहीं होगा। दैट्स वाई आपको ऑथराइज को बढ़ाना पड़ेगा। विदाउट दैट आपका कंप्लायंस हुआ ही नहीं। इसलिए आपको कंप्लायंस करने के लिए सेक्शन 55 में ये प्रोविज़न है कि आप कंप्लायंस के लिए आप ऑथराइज कैपिटल का एप्लीकेशन डालकर पहले बढ़ा लीजिए, ठीक है, और अपने उसके अकॉर्डिंगली ही नया ऑथराइज कैपिटल लिखेंगे। Due to lack of information हम लोग इतना ज़रूर बढ़ा देते हैं कि जिससे हमारा बोनस इश्यू वाला कंप्लायंस हो जाए। सो दैट्स वाई ऐसा रियल लाइफ में जो जब ऑथराइज कैपिटल बढ़ाने की बात होती है तो वो सारी बातें क्लियर होती है, पहले से ही ऑन टेबल होता है, पेन पेपर में सारी बातें लिखी हुई रहती है, इसलिए वहाँ कंफ्यूजन नहीं है। कंफ्यूजन सिर्फ और सिर्फ है तो ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये लोग जानबूझकर आप लोगों के साथ गेम खेलते हैं और एम्बिग्यूटी देते हैं, क्लियर बात बोलते ही नहीं है। यदि काश बोल दिए होते कि मेरा ऑथराइज कैपिटल 50 लाख होगा तो आपको क्या प्रॉब्लम था, आप सीधा 50 लाख उठा के लिख देते, तो आम ज़िंदगी में थोड़ी ये गेस करना होता है कि मेरा ऑथराइज कैपिटल कितना होगा। आम ज़िंदगी में ऑथराइज कैपिटल का अमाउंट पता होता है और वही लिखना पड़ता है। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर अब अपने फोर की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर फोर एक, सो क्वेश्चन नंबर फोर पर आएंगे और क्वेश्चन नंबर फोर भी बहुत ही आसान सा सम्स था। ये क्या चीज़ का सम्स है देख लेते हैं एक बार। कंपनीज फाइनल अकाउंट, बहुत इजी पानी सम्स दिया गया था जो आसानी से बच्चा कर सकता था हंसते खेलते। आ, सम्स जैसे ट्रायल बैलेंस गिवन है और ट्रायल बैलेंस में आप देख सकते हैं कि जो आइटम दिया हुआ है वो सब बैलेंस शीट आइटम है, मतलब कि पीएनएल ऑलरेडी बना हुआ है, तो आपको टेंशन ही नहीं था कि आपको फाइनल अकाउंट बनाना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आप देख सकते हैं कि फॉलोइंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं following particulars furnished by Pioneer Limited prepare balance sheet as at 31st March 2011 as required by Schedule 3 of the Companies Act. Give notes at the foot of the balance sheet as may be found necessary. यदि आपको लगता है कि नोट्स देना है तो आपको देना है। और आप जानते हैं कि financial statement includes PL, balance sheet, cash flow, notes to account, तो नोट्स देना ही है आपको। जहां लगा जिस चीज़ का डिस्क्रिप्शन डालना है आपको नोट्स देना पड़ेगा। इक्विटी शेयर कैपिटल, तो इक्विटी शेयर कैपिटल आपको अच्छी तरीके से पता है कि आपका आ, शेयर कैपिटल शेड्यूल होगा उसमें चला जाएगा। कॉल्स इन एरियर्स उसी से लेस करेंगे तो दस लाख माइनस एक हज़ार, नौ लाख निन्यानवे हज़ार आपका शेयर कैपिटल हो गया। Land, building, plant and machinery, ये आपका टेंजिबल एसेट्स का एक, और फर्नीचर भी, ये चारों लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, फर्नीचर, तो टेंजिबल एसेट्स का एक शेड्यूल बनेगा और उसका टोटल जो होगा that will be shown where, तो बोलते हैं that will be shown in the balance sheet under the head PPE, property plant and equipment. तो पीपीई हेड में इसके टोटल को दिखाएंगे। लेकिन प्रेजेंटेशन करते समय ध्यान देना है, ये दो लाख यहाँ पर, बिल्डिंग साढ़े तीन लाख यहाँ पर दिया हुआ है, ध्यान देना यहाँ पर बिल्डिंग साढ़े तीन लाख दिया हुआ है, लेकिन नीचे में आप देखो एडजस्टमेंट में बिल्डिंग दिया हुआ है चार लाख। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, तो यहाँ पर चार एडजस्टमेंट में और ऊपर में साढ़े तीन, मतलब कि ऊपर में जो फिगर दिया हुआ है वो नेट करके दिया हुआ है, मतलब डेप्रिसिएशन लेस करके दिया हुआ है। तो that's, that's why चार लाख जब आप शेड्यूल में दिखाओगे, यानी कि जब आप टेंजिबल एसेट्स का शेड्यूल बनाओगे तो वहाँ पे चार लाख माइनस पचास हज़ार आपको साढ़े तीन लाख दिखाना है। वैसे ही प्लांट एंड मशीनरी है आपका, यहाँ पर आप एडजस्टमेंट में देख रहे हो सेवन लाख है, जबकि ट्रायल बैलेंस में आपका प्लांट एंड मशीनरी 525 है, इसका मतलब 1,75,000 डेप्रिसिएशन हो गया। तो आप शेड्यूल जब बनाओगे टेंजिबल एसेट्स का तो वहाँ पर seven lakhs minus one seven, uh, five triple zero less करके 525 दिखाओगे। सिमिलरली फर्नीचर का भी वही होगा, आपका यहाँ पे फर्नीचर 62,500 है, तो डिस्क्लोज करते समय आप शेड्यूल बनाते समय आप क्या करोगे, 62,500 लेस आप डेप्रिसिएशन 12,500 आउटर कॉलम में आपका 50,000 हो जाएगा। नेक्स्ट आप देख सकते हो जनरल रिजर्व है, ये आपको पता है जनरल रिजर्व कहाँ पर जाता है, तो जनरल रिजर्व बोलो कहाँ जाता है, तो बोलते हैं सर सरप्लस एक हेड बनता है, रिजर्व एंड सरप्लस हट गया, सरप्लस एक हेड बनता है, तो सरप्लस हेड में आप ये डालोगे 2,10,000। Loan from state finance corporation L T B long term borrowings में दिखाओगे 1.5 लाख रुपए। इसके अलावा आपका फिनिश गुड्स है, फिनिश गुड्स 2 लाख का, रॉ मटेरियल्स 50,000 का, तो इन्वेंट्री है और इन्वेंट्री शेड्यूल में आप ये 2.5 लाख रुपए दिखाओगे। ट्रेड रिसीवेबल्स ऐसे क्लियरली दे दिया, तो आपका करंट एसेट्स में टी आर होता है वहाँ पे 68। Trade, uh, sorry provision for taxation है ये, तो प्रोविजन फॉर टैक्सेशन आप सिंपली जो आपका शॉर्ट टर्म प्रोविजन होता है उसके अंदर में ये 68 दिखाओगे। ट्रेड रिसीवेबल्स है तो टी आर आपका बैलेंस शीट के एसेट साइड में टी आर आ जाएगा 2 लाख एंड एडवांसेस है 42,700, तो आपका ये भी करंट एसेट्स में advances short term loans and advances में 42,700 आप शो करोगे। डिविडेंड पेबल है, अदर करंट लाइबिलिटीज में आप दिखाओगे डिविडेंड पेबल। कुछ बच्चों ने इसे गलती किया और प्रोविजन हेड में दिखा दिया, तो ये गलती है। डिविडेंड पेबल वो होता है कि डिविडेंड ऑलरेडी प्रपोज हो चुका है और, अ, कंपनी अभी पे नहीं की है, so this is to be shown under the head other current liabilities. Profit and loss account है, सरप्लस हेड में जाएगा। नेक्स्ट है आपका कैश बैलेंस, बैंक बैलेंस। तो ये कैश एट बैंक, ये कोई बच्चा वाला बैलेंस शीट नहीं बना रहे, आप बना रहे शेड्यूल 3 के अकॉर्डिंगली, इसीलिए एक शेड्यूल बनेगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। तो cash and cash equivalents head में आप इसे डालोगे 30,000 एंड 247, टोटल हो जाएगा 277। और लोन्स है, लोन्स 121 जो है आपका क्या है अल्टीमेटली, तो ये अनसिक्योर्ड है, आपका लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हेड में जाएगा। उसके पहले भी एक लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हेड में आया था loan from state financial corporation एक पचास और ये एक एक इक्कीस, टोटल हो जाएगा आपका 2,71,000। इसके अलावा <clears throat> ट्रेड पेबल्स है फॉर गुड्स एंड एक्सपेंसेस, ये ट्रेड पेबल्स आपका करंट लाइबिलिटीज में टीपी बोलकर आ जाएगा। और सम्स में क्या है देखो, 2000 equity shares were issued for consideration other than cash. कुछ नहीं करना है, डिस्क्लोजर। जहां पर आपने शेड्यूल बनाया शेयर कैपिटल, जहां पर आपने शेयर कैपिटल लिखा, उसके नीचे लिखना है खाली 2000 इक्विटी शेयर्स इशूड फॉर, यही लाइन कॉपी पेस्ट करना है, कहीं पर इसका अमाउंट वगैरह प्लस माइनस कुछ नहीं करना, जस्ट कॉपी पेस्ट करना। Trade receives 52,000 are due for more than 6 months. इसका क्या करना है सर, कोई एडजस्टमेंट कहीं एडलेस करना है? बोला देखो ये बता रहा है कि ये 52,500 जो हमारा डेटर है, ये जो 52,500 हमारा डेटर्स है, ये मुझे काफ़ी परेशान कर रहा है, छः महीना से ज़्यादा आउटस्टैंडिंग हो गया। तो बोलते हैं यदि आपका यही छः महीना से अधिक परेशान कर रहा है तो उस केस में इस 52,000 ब्रेकअप करिए। ये जो आपका ट्रेड रिसीवेबल्स दिखाई दे रहा है ना 2 लाख रुपए का, यहाँ पर इस ट्रेड रिसीवेबल्स में ये आप जब टीआर दिखाओगे ना तो शेड्यूल के अंदर ब्रेकअप करोगे, other debtors 148,000, debtors outstanding for more than 6 months 52,000, total 2 lakh. तो यदि किसी बच्चे ने नीचे नहीं भी पढ़ा और ये वाला 2 लाख उठाकर पोस्टिंग कर दिया तो भी वो करेक्ट है, यहाँ पर उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये 2 लाख उसका सही बैठेगा। समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं? That means कि आप समझ रहे हो हमारी बात को कि यहाँ पर, आ, ट्रेड रिसीवेबल्स का केवल ब्रेकअप बता रहा है। तो ये जब आप शेड्यूल बनाओगे वहाँ पे तोड़ के लिखोगे कि मेरा एक डेटर्स है जो बहुत पुराना है, 6 मंथ से ज़्यादा आउटस्टैंडिंग हो चुका है, दैट 52,000 आप उसे कहाँ पे शो करोगे, तो बो-, बोलते हैं उस 52,000 को आप शो करोगे बैलेंस या मतलब ट्रेड रिसीवेबल्स में अलग से outstanding for more than 6 months and other debtors 148, total 2 lakhs. यानी एडजस्टमेंट वैसे कुछ नहीं है, केवल ब्रेकअप इंफॉर्मेशन है, ये डिस्क्लोजर है। The cost of assets, building, plant, machinery, furniture, ये हम लोग ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर लिए। The balance of one lakh fifty thousand in the loan account with the State Finance Corporation is inclusive of 7,500 for interest accrued but not due. कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। जहां पर भी आपका लोन आ रहा है वहीं पे दिखा दीजिए, but not due. The loan is secured by hypothecation of plant and machinery, तो आपका ड्यू तो हो नहीं रहा है, तो आप उसको, आ, केवल, आ, वहीं पे ब्रेकअप करके दिखाकर और फिर आप उसे पोस्ट कर दीजिए। Bank balance at bank includes 2000 with Perfect Bank Limited which is not a scheduled bank. तो बैंक बैलेंस एट, uh, बैंक, तो यहाँ पर जब आप, uh, शेड्यूल बनाएंगे एक कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, तो उस cash and cash equivalent schedule में आप लिखेंगे कि आपका बैंक बैलेंस है कितना, तो आप लिखेंगे with other bank with schedule bank, disclosure है, या आप पूरा लिख दो उसके नीचे ब्रैकेट में लिख लो कि आपका शेड्यूल बैंक के साथ है 2000 रुपये डिपॉजिट। ये आरबीआई क्लासिफिकेशन करती है, ये शेड्यूल बैंक है, ये नॉन शेड्यूल बैंक है, तो स्पेसिफिक कैटेगरीज में जाने से उसे शेड्यूल का कैटेगरीज दे दिया जाता है। ये डिस्क्लोजर है कि आपका रुपया है कहाँ पर। And the company had contract for the erection of machinery one lakh fifty thousand which is still incomplete. तो मशीन को इंस्टॉल कर, मतलब कि आपका एक कॉन्ट्रैक्ट है कंपनी का कंस्ट्रक्शन करने का, तो इसका मतलब अभी आपने काम किया तो नहीं ना, इसका मतलब सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट है, तो आप केवल डिस्क्लोजर डाल दो कि company has a contract for construction of machinery one lakh fifty thousand which is still incomplete, यानी कि अभी भी वो बना नहीं है। तो ये जो आपका, आ, 1,50,000 का जस्ट एक फुट नोट देकर आपको क्या करना है, डिस्क्लोजर दे देना है। देख सकते हैं इसका कि आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का। शेड्यूल देखिए, क्योंकि यहाँ पर तो फॉर्मेट में सब पुट करना रहता है, शेड्यूल में देखिए आपको समझ में आएगा। शेयर कैपिटल नौ लाख निन्यानवे हज़ार, रिजर्व में जनरल रिजर्व आया और सरप्लस जो दिया हुआ वो आया। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में देख लीजिए सिक्योर्ड टर्म लोन, और इसमें से देख लीजिए वो साढ़े सात हज़ार को अलग कर दिया, 150 माइनस सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और इसे अपने अदर करंट लाइबिलिटीज़ में दिखा देंगे, क्योंकि साढ़े सात हज़ार हमारा विद इन ट्वेल्व मंथ्स हो सकता है उसका ड्यू पीरियड आ जाए और देना पड़ेगा। और अदर करंट लाइबिलिटीज़ में वो साढ़े सात हज़ार दिखा दिया, डिविडेंड पेबल भी अदर करंट लाइबिलिटीज़ में दिखाना है, और शॉर्ट टर्म प्रोविजन में प्रोविजन फॉर टैक्सेशन दिखाया है। हो गया ये। सिमिलरली आपका ये जो टेंजिबल एसेट्स हैं वो आप देख लीजिए, आपको चार लाख पचास हज़ार बैलेंस, ये साढ़े तीन लाख ही आउटर कॉलम में आया। ये डिटेल्स डिस्क्रिप्शंस यहाँ पर शो किए गए, आप देख सकते हो अल्टीमेटली यहाँ पर कैसे दिखाया गया। चार लाख माइनस पचास हज़ार, सात लाख माइनस एक पिछहत्तर, मैं इसका डिस्कस कर चुका हूँ। इन्वेंट्रीज में ब्रेकअप कर दिया, ट्रेड रिसीवेबल्स में देखिए ब्रेकअप कर दिया कि छः महीने से ज़्यादा वाला और other debtors. Cash and cash equivalent में ब्रेकअप कर दिया, दो पैंतालीस और दो हज़ार रुपये जो आपका शेड्यूल बैंक के साथ है, two forty seven, cash in hand thirty, total two seventy seven. तो ये था। और एक लाख पचास हज़ार के बारे में यहाँ पर एक नोट डल गया कि कंपनी के पास इतने का काम है। It has been assumed that the company had given this contract for purchase of machinery, ठीक है ना। तो कोई कंस्ट्रक्शन काम नहीं हो रहा है, ये एजम्पशन लिख के आपको देना था। जो बच्चा ये किया है आ, उसे एकदम इजी था, आराम से वो दस मार्क्स में फुल मार्क्स यहाँ पर वो स्कोर कर सकता है। और हमारे टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन पे हम, हम लोग आ गए। लास्ट क्वेश्चन में हम लोग आ, बहुत इजी था सा चैप्टर है, that is profit और लॉस प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन। उस चैप्टर में आप यदि देखो तो क्वेश्चन नंबर फाइव में ABC limited took over the running business with effect from first April, the company was incorporated on first August 2011। तो पहली बार कंपनी एग्जिस्टेंस में आया ही है फर्स्ट अगस्त 2011 को, यानी कि अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ठीक है, ये चार महीने हमारे प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड है। उसके बाद की जो पीरियड है वो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड कहलाती है। तो यानी फर्स्ट जुलाई से फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च, क्योंकि ये पहला बार बुक्स क्लोज हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक का जो पीरियड है वो अल्टीमेटली पोस्ट पीरियड कहलाएगी, जो कि आपका यहाँ पर आठ महीने का दिख रहा है। और प्री पीरियड हमारा फर्स्ट अप्रैल से लेकर आपका जुलाई थर्टी फर्स्ट तक है, सो ये चार महीने का दिख रहा है। तो मेरा टाइम रेशियो निकल आया वन इस टू टू।
ठीक है, इसके लिए हाफ मार्क्स था, बट प्रॉपरली लिखकर आपको प्रेजेंट करना था। इसके अलावा आपको आइटम्स को बांटना था, सैलरीज कुछ नहीं रहे तो टाइम रेशियो में बढ़ता है, स्टेशनरी आप टाइम रेशियो में बांट दो, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस आप टाइम रेशियो में बांट दो, एडवर्टाइजमेंट सेल्स रेशियो में, मिसलेनियस ट्रेड एक्सपेंसेस आप इसे टाइम रेशियो में भी बांट सकते हो, सेल्स रेशियो में बांट सकते हो, नोट दोगे जो करोगे। रेंट, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, रेंट आपका स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन है उसके अकॉर्डिंगली करना है, यदि कुछ नहीं इंस्ट्रक्शन हो तो आपको टाइम रेशियो में बांटना होता है। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो है वो भी आप टाइम रेशियो में बांट दीजिए। डायरेक्टर फीस पोस्ट है, bad debt sales ratio, commission to selling agent, तो ये कमीशन टू सेलिंग एजेंट है सेल्स रेशियो। ऑडिट फीस, ध्यान दीजिए आप लोग सबको ही लगभग गलत किए, कुछ बच्चों को छोड़कर। टैक्स ऑडिट फीस है, तो आपको मैंने बताया था दो तरह का ऑडिट होता है जनरली, एक होता है स्टैट्यूटरी ऑडिट, दूसरा होता है टैक्स ऑडिट। यदि टैक्स ऑडिट होगा तो ये वो नहीं देखता है कि ये कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस है या ये आपका पार्टनरशिप या सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस है। यदि tax audit depends upon the turnover का थ्रेशोल्ड, तो यदि टर्नओवर वहाँ पर हो रहा है तो उस केस में लगेगा। तो जब मैंने बोला था कि ऐसा आपको दिखाई दे कि there is a tax audit, तो उस केस में आपको याद होगा फिर मैंने बोला था कि इसे सेल्स रेशियो में बांटना चाहिए। ये गलती हुआ, आपको ध्यान रखना चाहिए कि इसे सेल्स रेशियो में बांटना है। और आप ऑडिट फीस देखें और हम पोस्ट में लिख दिए, ये गलत हो जाएगा। ऑडिट फीस स्टैट्यूटरी ऑडिट हो या क्वेश्चन साइलेंट रहे, खाली ऑडिट फीस दिया हुआ रहे, तब आप अपना नोट देकर इसे पोस्ट में लिख सकते हो। बट जनरली यहाँ पर साइलेंट रहता है, बट इस क्वेश्चन में साफ साफ बोला हुआ है कि ये टैक्स ऑडिट फीस है। डिबेंचर इंटरेस्ट पोस्ट में जाएगा, इंटरेस्ट पेड टू वेंडर, ये भी आपका डिवाइड होता है। ये किस रेशियो में डिवाइड होगा, तो पीसी कब सेटल हुआ उसके ऊपर डिपेंड करता है। सेलिंग एक्सपेंसेस सेल्स रेशियो में, depreciation on fixed assets time ratio, और ये दे दिया। पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, रेशियो निकालने के काम आएगा। तो पहला पॉइंट बोल रहा है the total sales for the year which amounted rupees nineteen lakh twenty thousand arose evenly up to the date of 30 September 2011. Thereafter, they recorded an increase of two-thirds during the rest of the year. यदि हम लोग टाइमलाइन ड्रॉ करें तो you will find कि इस टाइमलाइन पर आप देखो, ये हमारा accounting पीरियड मैं ले लेता हूँ, इसको अपने अपना accounting पीरियड बना लेते हैं। और इस accounting पीरियड पर आप देखो, पहला वो बता रहा है कि अपना इनकॉर्पोरेशन कब हुआ, तो बोलते हैं ये डेट पर इनकॉर्पोरेशन हुआ। और हमें सेल्स जो वो दे रहा है वो इस पीरियड का हमें सेल्स बता रहा है। यहाँ से यहाँ तक का क्या है, ठीक है, और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का सेल्स क्या है। तो यहाँ पे बोला total sales for the year which amounted to rupees nineteen lakh twenty thousand arose evenly up to the date of 30 September 2011. Thereafter they recorded an increase of two third. यदि इधर पहले के सिक्स मंथ्स में यदि x है तो फर्स्ट अक्टूबर ऑनवर्ड्स यहाँ पर x plus two third, two by third मतलब टू बाई थ्री एक्स, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। तो x plus two by three x ये अल्टीमेटली पर मंथ हो गया। तो ये जो रिजल्ट है इस रिजल्ट में आपको मल्टीप्लाई करना है सिक्स से, और यहाँ पर ये आपका वन एक्स ही है तो यहाँ पर छः महीना इधर भी है, इसे भी सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। अब इसके अंदर में भी देखो हमारा इतना ही पीरियड तो केवल प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड हो रहा है ना, यहाँ से यहाँ तक, और ये कितना महीना है तो बोलते हैं ये टाइम हमारा थ्री मंथ्स है, सॉरी फोर मंथ्स है, तो बोलते हैं ये हमारा टाइम फोर मंथ्स है। तो इसका मतलब हो गया फोर मंथ्स के लिए, एक महीना के लिए सिंगल एक्स, तो चार महीना के लिए ये हो गया फोर एक्स, तो ये चार एक्स फोर एक्स होगा। तो इसका मतलब है ये रिजल्ट कितना हो गया टू एक्स, और इधर हमारा x plus two by three, तो ये आपका कितना हो जाएगा x plus two by three x. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा five x by three into six, ठीक है। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको यहाँ पे टोटल कितना हो गया थर्टी एक्स बाई थ्री, यानी कि टेन एक्स, यहाँ पर ये रिजल्ट आ गया टेन एक्स। तो अपने प्री पीरियड हमारा हो गया फोर एक्स और पोस्ट पीरियड हो गया इधर का टू एक्स और ये टेन एक्स मिलकर ट्वेल्व एक्स, तो रेशियो हो गया वन इस टू थ्री। ये था सेल्स रेशियो। इसमें भी कुछ बच्चे गलत कर गए। एग्जाम में आपको इसका ध्यान रखना, कराया हुआ सम्स है, ऐसा नहीं है कि अलग से कोई ये सम्स आया। जनरली जब एग्ज़ाम में आता है तो आपको किया हुआ ही सम्स मिलेगा, आपको कोई एक्स्ट्रा सम्स नहीं मिलेगा। नॉर्मली आप 70-80% पेपर मेरे स्टडी मैट से मैच करेगा, और जो 20-30% एक्स्ट्रा होता है तो वो जो कंसेप्ट मैं देता हूँ उससे आपका मैच करेगा। तो आप आराम से पेपर पूरा अटेम्प्ट कर पाएंगे and you will be able to score good marks. तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पॉइंट था। सेकेंड पॉइंट था rent of the office building was paid two thousand per month up to September and thereafter it was increase by four months. जब भी मैंने बोला ऐसा सिनारियो हो तो आपको क्या कर लेना चाहिए, तो बोलते हैं कि ऐसे सिनारियो में आपको इस तरह का वर्किंग बनाना चाहिए कि ये रेंट हेडिंग डाल दिया, फिर मैंने इधर प्री कॉलम बनाया, इधर पोस्ट कॉलम बनाया, और जो एडिशनल रेंट है वो सबसे पहले लिख देंगे कि एडिशनल रेंट हमारा चार सौ रुपया पर मंथ लगता है, छः महीने का टू फोर डबल ज़ीरो हो गया। और जो बैलेंस रेंट है वो टाइम रेशियो में बांट देंगे तो आपका टोटल रेंट आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपका रेंट एक्सपेंसेस है कितना। तो इस क्वेश्चन में रेंट एक्सपेंस छब्बीस हज़ार चार सौ है, छब्बीस हज़ार चार सौ में से ट्वेंटी फोर हंड्रेड निकल गया, तो balance rent in time ratio one is to two, तो balance rent in time ratio मतलब हो गया छब्बीस चार सौ minus two four double zero करके आप चौबीस हज़ार हो गया, तो चौबीस हज़ार को आप वन इस टू टू में बांटेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हज़ार और सोलह हज़ार। सो ये एट थाउजेंड टोटल हो गया और इस साइड में आपका टोटल हो गया एटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। बहुत सारे बच्चों ने करेक्ट किया है इसे भी। तो ये रेंट का एडजस्टमेंट हो गया जो कि आपका पॉइंट नंबर टू है। Point number three, travelling expenses includes forty eight hundred toward sales promotion. तो इसका मतलब है सेल्स प्रमोशन के लिए खर्चा करें तो ट्रैवलिंग में आपका सेल्स प्रमोशन इंक्लूडेड है, उसका कनेक्शन सेल्स से है, तो जो भी आपका ट्रैवलिंग है उसमें से फोर्टी एट हंड्रेड लेस कर दीजिए और बचा हुआ जो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस है उसे आप क्या करेंगे, टाइम रेशियो में बांट देंगे और फोर्टी एट हंड्रेड को सेल्स रेशियो में बांट देंगे। Depreciation include six hundred for assets acquired in post incorporation period, यानी कि जो आपको डेप्रिसिएशन ऑन फिक्स एसेट्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, उसमें से छः सौ रुपया is the exclusive rent cost जो कि पोस्ट पीरियड का रिलेटेड है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले इसे छः सौ रुपये को, इस छः सौ रुपये को इसी तरह का वर्किंग बनाएंगे और छः सौ को पोस्ट कॉलम में लिखेंगे और बचा हुआ डेप्रिसिएशन को टाइम रेशियो में बांटेंगे। ऐसा हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, तो मैं केवल आपको अभी डिस्कस कर रहा हूँ करना कैसे है। Purchase consideration was discharged by the company on 30 September. Yes, fifth number point. Uh, on 30 September 2011 by issuing equity shares of 10 each. तो यहाँ पर अपने पीसी कब सेटिस्फाई कर रहे हैं, थर्टी सितंबर को। यदि हम लोग टाइमलाइन ड्रॉ करें, see this is the timeline, और इस टाइमलाइन पर यदि अपने लोग देखें तो इस टाइमलाइन पर ये है हमारा accounting पीरियड और ये है हमारा डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन और ये है हमारा डेट ऑफ सेटलमेंट। अब यदि हम देखें यहाँ से ये टाइम लैग जो है वो कितना है, बोलते हैं यहाँ से ये टाइम लैग फोर मंथ्स है, लेकिन यहाँ पर भी पीसी सेटिस्फाइड नहीं हुआ। पीसी कब सेटिस्फाइड हुआ, बोला इसके आगे जाकर यहाँ, इसका मतलब ये कब है, थर्टी सितंबर, और ये डेट क्या है, फर्स्ट अगस्त। तो अगस्त एंड सितंबर ये दो महीना इन्वॉल्व है, टू मंथ्स।
तो इसका मतलब है कि जो इंटरेस्ट कॉस्ट है, परचेस कंसिडरेशन पे जो इंटरेस्ट लगा, ये यही छः महीने के लिए लगा, तो इसे कैसे बांटना है इसी का तो बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो इसे आपको फोर इस टू टू यानी कि टू इस टू वन के रेशियो में बांटना है। यानी जो आपका यहाँ पर क्वेश्चन में आप देखेंगे इंटरेस्ट पेड टू वेंडर ये 4200 है, तो ये 4200 प्री पीरियड में कितना जाएगा और पोस्ट पीरियड में कितना जाएगा, तो 2800 जाएगा प्री पीरियड में and 1400 will go to post period, और इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव था, ये रहा उसका आपका आंसर की। क्वेश्चन नंबर फाइव में ये रहा आंसर। फाइनली बच्चे लोग गलती किए, जो मैक्सिमम बच्चा टैक्स ऑडिट वाला गलती किया। आप देख लीजिए ये इंस्टीट्यूट का अपने सॉल्यूशन दिखा रहे हैं, ऑडिट फीस और ऑडिट फीस को बांटा है टाइम रेशियो में वन इस टू थ्री, तो ऑडिट फीस डिवाइड हुआ है। आ, और मैक्सिमम लोगों ने इसे स्टैट्यूटरी ऑडिट मानते हुए पोस्ट में ही लिख दिया। बच्चा मैं मानता हूँ आपका गलती नहीं है, जनरली आप वही करते हो, स्टीरियोटाइप हम लोग हो जाते हैं, बट थोड़ा सा दिमाग को ओपन रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है और ओपन माइंड से सम्स को सॉल्व करना। सम्स पढ़ते समय बहुत हाईली कंसंट्रेटेड रहो और आ, तब जाकर आपका सम्स एग्जाम में आ, बहुत सही बनेगा, फुल परफेक्ट जिसको बोलते हैं। मुझे परफेक्ट कॉपी भी मिला है तभी जाकर इस तरह का मार्क्स है, एक कॉपी नहीं बहुत सारे कॉपी थे और उनका मार्क्स बहुत अच्छा आया। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कंफ्यूजन तो था नहीं, सैलरीज को time ratio, stationery time ratio, advertisement, sales ratio, travelling expenses के लिए वर्किंग नोट किया है कि ये आपका टाइम रेशियो में बटा बारह हज़ार और जो उसमें सेल्स प्रमोशन वाला खर्चा था वो सेल्स रेशियो में बटा। मिसलेनियस ट्रेड एक्सपेंसेस को इसने टाइम रेशियो में ही बांटा। रेंट ऑफिस बिल्डिंग ये भी आपका वर्किंग नोट बना था। Electricity charges time ratio, director fees post incorporation, bad debts time ratio, sorry sales ratio and sales selling agent commission that is sales ratio, debenture interest post में, interest paid to vendor working मैंने दिखाया है two is to one, selling expenses. तो कुछ बच्चा लोग एक चीज़ है और बता दूं, यहाँ पर सैलरीज के सामने वो लोग क्या करते हैं, टी आर लिख देते हैं, ठीक है, टी आर नहीं बेटा ऐसा नहीं करना, एस आर ऐसा नहीं करना, आपको रेशियो लिखना है, ये ध्यान रखेंगे, you have to write the ratio. ये था हमारा पेपर का डिस्कशन। आ, मैं आपके लिए फिर एक मॉक टेस्ट लेकर आ रहा हूँ जो कि इस बार accounting स्टैंडर्ड के ऊपर होगा, तो आप प्रिपेयर करें। इस वीडियो के बाद फिर एक वीडियो आएगा जो वीडियो में ही केवल मॉक टेस्ट के लिए फॉलो कर रहे हैं उनके लिए बोल दूँ तो मॉक टेस्ट थ्री आएगा यदि आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर नवंबर ट्वेंटी के लिए। तो आप मॉक टेस्ट फॉलो करते रहे, मैं बहुत सारा मॉक टेस्ट सीरीज़ लेकर आऊँगा। और साथ ही साथ जो बच्चे मेरे से लाइव क्लास यहाँ पर फेस टू फेस करते हैं उनके लिए बोल दूँ तो उनके लिए ऐसा है कि आप रेगुलर टेस्ट देते रहिए। ओनली the test आपको क्या करेगा, एक स्केल ऊपर गलती ना करें और ना करें, ऐसा होता रहेगा। सो, आप यदि मिस्टेक नहीं करना चाहते हैं तो टेस्ट को कन्फ्रंट कीजिए। यही एक वे है जो कि आपको इससे आगे बढ़ाएगा, गलतियों से ऊपर उठाएगा और फिर आप परफेक्ट बन जाएंगे। Thank you very much.